सावन का दूसरा सोमवार और प्रदोष व्रत यानी शिव भक्तों के लिए बेहद खास दिन। आज शिव भक्त एक साथ दो व्रत कर रहे हैं। ऐसे में हरिद्वार में कांवड़ियों का सैलाब उमड़ा है और श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है। ऐसा कहा जाता है कि सावन के महीने में शिव की आराधना मात्र से मनचाहे फल की प्राप्ति होती है। इसलिए भक्त अपनी पूरी श्रद्धा के साथ मंदिरों में भोले बाबा का जलाभिषेक करते हैं। मान्यता ये भी है कि भगवान शिव तो मात्र भक्तों के एक लोटे जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं, परंतु कुछ विशेष पूजा, अर्चना और रुद्राभिषेक से मनोकामना पूर्ण होती है। सावन के दूसरे सोमवार को एक और शुभ योग बन रहा है। आज के दिन सूर्योदय से मध्य रात्रि तक सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो सर्वार्थ सिद्धि योग से शुरू किया गया कोई भी शुभ काम आपको मनवांछित फल दिला सकता है। इसलिए सावन के दूसरे सोमवार का खास महत्व है। ज्योतिष के अनुसार पति पत्नी के बीच मिठास और वैवाहिक जीवन की खुशहाली के लिए शिव जी और माँ पार्वती का पंचामृत से अभिषेक करें। मान्यता है कि ऐसा करने से पति पत्नी के बीच का क्लेश कम होगा। यदि आप या आपके परिवार में कोई लंबे समय से बीमार है तो इस सावन के दूसरे सोमवार को पानी में काले तिल डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। मान्यता है कि इससे रोगों में आराम मिलेगा। सावन के दूसरे सोमवार को गाय के दूध से बनी खीर का भोग भगवान शिव और माता पार्वती को लगाएँ। बाद में प्रसाद के रूप में इसे खुद भी खाएँ। ऐसा करने से पारिवारिक जीवन की परेशानियाँ दूर हो जाएँगी।